वेलकम टू दर राजस्तानी किचन संसार तो फ्रेंड्स मैंने सोचा कि ब्रेड से कुछ ऐसा नास्ता बनाये जाए जो जटपड से बन कर तयार भी हो जाए और खाने में भी इतना मज़ेदार लगे कि क्या करना जब मैंने यह रेसिपीट बनाई तो सबको बहुत पसंद आज की मज़ेदार रेसिवी यह मैंने चार मीडियम साइज के आलू लिया है इसको बोईल करके चिल के निकाल कर इसको अच्छे से मेज करेंगे आप चाहू तो इसको ग्रेट भी कर सकते हैं लेकिन इसमें मोटे मोटे चंक्स नहीं रखने हैं इसको एकदम बारिक ग्रेट करना है इदेखिए इस तरह मैंने मेज करके रख लिया है अब डाल डेंगे इसमें एक बारिक गॉत हुई हरी मेड़ और साती में बारिक गठी ओवी दनियापत्ती एड़ करेंगे इसे ज़्यादा इसमें और कुछ नहीं डालेंगे अब इसमें मसाले एड़ कर देते हैं तो एक चम्मज कश्मीरी लालमिर्स का पाउडर साथ इमें आदी छोटी चम्मज हल्दी पाउडर और अब डाल देंगे इसमें एक चम्मज दनिया पाउडर इसी के साथ में आदी छोटी चम्मस चाट मसाला भी एड़ करेंगे इसका भी इसमें बहुत अच्छा फ्लेवर रहता है अब डाल देंगे इसमें एक चम्मस काला नमग और टेस्ट के एकोडिंग नमग एड़ कर दीजिए अब इन सारी चीजों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं अगर मेरी रेसीपी अच्छी लग रही हो तो लाइक, सेर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा तो यह देखिए यह मारी स्टेपिंग तयार है इसके बाद यह मैंने मोजरेला चीज ली है इसकी जगह आप कोई सी भी चीज ले सकते हैं और इसी के साथ में यह मैंने 8-10 ब्रेड लिये हैं इसको ब्रेड से बनाएंगे इसके बाद चम्मस से एक चम्मस भर के स्टेपिंग को उठाएंगे इसको इस तरह गोल कर लेना है इसके बाद इसको तोड़ा सा फ्लेट कर लिजिए इस तरह इसको फ्लेट कर लेंगे अब इसके अंदर चीज को अच्छे से रख देंगे और उपर से कवर कर देना है इसको अच्छे से कवर करना है, नहीं तो यह तेल में विखर जाती है, इस तरह आपको बोल्स बना लेने हैं, बाखी को भी इसी तरह बना कर रख लेंगे, इसके बाद जो ब्रेडें उसके किनारों को निकाल लेना है क्योंकि जो किनारे हैं वो हार्ड होते हैं, इसे आप ब् इस तरह मैंने निकाल कर रख लिया है एक बर्तन में पानी लेंगे और जो ब्रेड के किनारे काटे थे उनको उठा कर इसमें डिप करना है तो दोनों साइडी इसको अच्छे से डिप कर देना है और वापस आथ के उपर रख कर इसके एक्स्ट्रा पानी को निकाल लीजिए इस तरह निकालना है इसमें खूप सार का पानी निकलता है इसके बाद जो बोल्स बनाए थे उसको इसके सेंटर में रख देना है और इसको उपर से अच्छे से कवर कर दीजिए और देखे इस तरह आपको कवर करते जाना है एसली बोल्स बन जाती है क्योंकि ब्रेट बरेट को पानी में बिगोने से वह में बिल्कुल सोप्ट याँ देखे इस तरह को बोल्स कर दो तो यहां पर मैंने सभी के बोल्स बना कर रख लिये हैं आप चाहो तो इसको दूसरा सेप भी बना सकते हैं इसके बाद यह मैंने ओईल को गरम होने के लिए रख दिया है और जब हमारा ओउल अच्छे से गरम हो जाए तब गेस को मेडियम कर देना है और एक एक बोल्स को इसमें चोड़ते जाना है अब इसको अच्छे से पकने देते हैं और जब ये नीचे से अलके से सिख जाए इसका color change हो जाए तब इनको turn करेंगे इसको बहुत ही अलके आज से turn करना है नई तो इसमें जो चीज रखी थी वो पिगल जाती है और वो तेल में दिकर जाती है ये देखिए इस तरह सभी को turn कर लेंगे और अच्छे से पकने देंगे ये नास्ता बच्चों को तो बहुत पसंद आएगा क्योंकि ये चीज से बना हुआ है और चीज बच्चों की फेवरेट होती है तो ये देखिए इसको दूसरी साइड भी अच्छे से पका लेंगे इसका काफी कलर चेंज हो गया है तो ये देखिए ये अच्छे से पक चुके हैं तो फ्रेंड्स आपको मेरी रेसीपी कैसी लग रही है मुझे कोमेंट करके जरूर बताना तो ये देखिए इनको निकाल लेंगे बाकी को भी इसी तरह पका लेंगे ये देखिए अमारा न्यू स्टैल का नास्ता बनकर तयार है मैं आपको अंदर से दिखाती हूँ कि ये देखिए इसमें चीज भी अच्छे से मेल्ट हो गई है तो फ्रेंड्स वीडियो पसंद आए तो लाइक शेर और सब्सक्राइब करें मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई रेसीपी के साथ तब तक के लिए बाई बाई